व्हाट्‍स एप और सोशल मीडिया पर इन दिनों चीनी पटाखों और अन्य उत्पादों का बहिष्कार करने की अपील की जा रही है। चीन द्वारा ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी का प्रवाह रोके जाने के बाद सामने आ रही इन भावनात्मक अपीलों का असर कमोबेश दिखाई भी दे रहा है। कई जगह प्रशासनिक स्तर पर भी चीनी पटाखों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है, लेकिन सस्ता होने के कारण इलेक्ट्रिक और इलेक्ट्रॉनिक सामान धड़ल्ले से बाजार में बिक रहा है। वेबदुनिया टीम ने जब इंदौर के बाजार में चीनी उत्पादों के बारे में पड़ताल की तो खरीदी बिक्री को लेकर लोगों की मिली-जुली प्रतिक्रियाएं सामने आई। ग्राहकों का मानना है कि चीनी सामान भारतीय उत्पाद की तुलना में काफी सस्ता है।
इसमें ये फायदा है कि आदमी को एक सीज़न ही यूज़ करना है, एक बार त्यौहार आता है और सस्ता पड़ता है, इसलिए अगली बार अगर यूज़ करते तो वो ख़राब भी हो जाता है। अगर अपन ओरिजिनल भी लेते हैं तो क्योंकि घर में कहीं रखने पे दिक्कत आती है या फिर कहीं पे भी पटक देता कोई भी इंसान, इतना ध्यान नहीं रखता, तो इसलिए सस्ता माल रहता है China का, एक बार लो और एक बार यूज़ करके उसको यूज़ एंड थ्रो का चलता है।
लोगों का ये भी मानना है कि देश में जो माहौल चल रहा है उसे देखते हुए चीनी उत्पादों का बहिष्कार होना ही चाहिए।
बाहर के जो पटाखे जो अभी आते हैं उसमें केमिकल ज़्यादा आने के कारण लोग बंद कर दिया, गवर्नमेंट ने कर दिया, लेकिन अभी एलईडी वगैरह पे कोई गवर्नमेंट ने भी कोई प्रतिबंध नहीं लगाया, जबकि एक्चुअल प्रतिबंध लगना चाहिए। और जो अपना इंडियन जो आती है वो महंगी पड़ती है सीरीज वगैरह, अभी जो सस्ती सीरीज चलती है तो सस्ती से जल्दी बिकती है। हालांकि इससे कोई नुकसान नहीं है, लेकिन क्या होगा, चाइनीज़ और जो अभी चल रहा है देश में, जो भी चल रहा है माहौल चल रहा है, उसको देखते हुए गवर्नमेंट को उस पर प्रतिबंध लगाना चाहिए।
वहीं व्यवसायियों का मत है कि सिर्फ लाइटिंग का ही बहिष्कार क्यों, सभी तरह के चीनी सामान पर रोक लगनी चाहिए।
China का सामान तो पहले ही आ जाता है बाजार में, बाजार में लोगों ने खरीद लिया होगा। China वो सिर्फ व्यापारी का नुकसान होना, छोटे छोटे व्यापारियों का, क्योंकि पहले अगर नहीं आता तो व्यापारी बेचता ही नहीं उसको। तो China की सिर्फ वो लाइटिंग थोड़ी नहीं है, China के तो काफ़ी सामान आते हैं दूसरे मोबाइल वोबाइल, तो लाइटिंग पे बहिष्कार हो रहा है तो फिर उससे गलत है ना। फिर दूसरे आइटम पे आते हैं खिलौने विलौने, तो सबको ही बंद करना चाहिए।
यूं तो चीनी पटाखों पर प्रशासन ने प्रतिबंध लगा दिया है, लेकिन दुकानदार मानते हैं कि सस्ता होने के कारण लोग इन्हें खरीदते हैं।
China के प्रोडक्ट इसलिए जनता लेती है कि वो सस्ता मिलता है और मतलब हर के लेवल में हर आदमी अपने लेवल में ले खरीद लेता है। और भारतीय जो उत्पादन जो रहता है इलेक्ट्रिक आइटम का वो महंगा पड़ता है, क्योंकि उसमें जो चीज़ें लगती हैं वो हैवी रहती है और China की बिल्कुल यूज एंड थ्रो वाला काम रहता है, उसको सुधारने भी जाओ तो वो चीज़ें मिलती नहीं है। और अपने ये जो देश की है ये चीज़ें अपन सुधार भी सकते हैं और इसको यूज में लगातार ले सकते हैं। और अभी जो पटाखे आ रहे हैं ये पटाखे भी इसमें भी बहुत रसायन वो बहुत ख़राब है कि उसको यूज करना ही नहीं चाहिए, ये अपने देश के लिए घातक है और इसमें बीमारी फैलने का भी ज़्यादा वो है। और अपने यहाँ के जो पटाखे हैं वो इतने घातक नहीं है, उनको यूज कर सकते हैं अपन।
मतलब आपको क्या लगता है कि अपने देश का ही बना हुआ प्रोडक्ट खरीदना चाहिए?
देश का प्रोडक्ट खरीदना चाहिए और देश के लोगों को इसमें ज़्यादा आगे बढ़ाने के लिए कुटीर उद्योग खोलना चाहिए, जिससे कि ये इलेक्ट्रिक आइटम घर घर में बने और यहाँ पर भी सस्ता हो, बाहर के देश से अपनों को खरीदने की जरूरत नहीं पड़े और अपने देश की संपत्ति बढ़ेगी, इससे अपने को ये पैसा बाहर नहीं देना पड़ेगा।
फिलहाल देसी पटाखों में भी ग्राहकी का अभाव है।
बाजार में व्यापार का आता पता ही नहीं है, बिल्कुल नहीं के बराबर व्यापार चल रहा है। गए बार के अपेक्षा इस बार गिराकी कम से कम नहीं नहीं करके कम से कम 25 से 30% का गिराकी में बहुत फर्क है। China की मांग है लेकिन बेचता कोई भी नहीं।